जानवरों के बच्चे इगल के सबसे पसंदीदा खानों में से एक होते हैं क्योंकि उनका शिकार करने में इसे ज्यादा मेहनत मशक्कत नहीं करने पड़ती और शायद वो खाने में ज्यादा टेस्टी भी होते होंगे अब अगर वो बच्चा किसी बकरी का हो तो बात ही कुछ अलग है क्योंकि खाना भी ज्यादा स्वाद में भी अच्छा या इस इगल को आसमान में मंडराते देख ये बेबी माउंटिन गोट्स डर के मारे भाग रहे हैं लेकिन ये इगल उन पर तप तक हमला नहीं करेगा जब तक ये छुंड में हैं वो बस अभी इन बकरीयों के अंदर अपना खौफ पैदा कर रहा है ताकि वो सब अपनी चान बचाने के लिए छुंड से अलग होका रिदरदर भागने लगे सब कुछ इगल के प्लान के इसाब से ही हो रहा है सारी गोट से एक दूसरे से अलग हो चुके जिन में से एक कोई शाते रिगल ने अपने पंजों से पकड़ा और उडान भर लिया उस भारी शिकार को लेकर उन्ने वेबी इस इगल को कुछ भी दिक्कत नहीं हो रही यह मासूम बक्री आज इस इगल और इसके पूरे परिवार का खाना बनने वाला है